दो फ्रेंड्स एक दूसरे के साथ एससे रिलेशनशिप स्टार्ट करते हैं जिसमें कोई भी कमिटमेंट नहीं क्या इसे रिलेशनशिप टिक पाई की आगे क्या होगा यह हम आज की मुवी फ्रेंड्स विद बेनिफिट्स यह 2011 की एक रोमेंटिक होलिवड मुवी में हम देखेंगे अगर आपको एक्स्पेंशन अच्छा लगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बीना किसी दरीके एक्स्पेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे में क्यारेक्टर डिलन को देख सकते हैं डिलन एक ब्लॉगर था और उसके एक कमपनी भी थी अपनी काम की वज़े से अपनी गर्फरेंट को टाइम नहीं दे पाता एक दिन जब वो मुवी देखने के लिए जाने वाले थे इस वर भी डिलन बहुत ही लेट हो गया जब वो अपनी गर्फरेंट से मिला तो उसे वो ब्रेक अप कर लेती है कहती है तुम हमेशा अपने काम पर इध्यान देते हो मुझ पर तुम्हारा कभी भी फोकस नहीं होता इससे के पैरलल में हम हमारी और एक में गारेक्टर को देखते है इसका नाम है जेमी जेमी के बॉइफरेंड ने भी आज उसके साथ ब्रेक अप कर लिया कहा कि तुम बहुत ही इमोशनली अनैवलेबल हो एक्चॉल में जेमी ये रोमेंटिक मुवीज देखती है उसे हमेशा लगता है उसे बचाने वाला प्रिंच चार्मिंग आने वाला है उसके लिए सिंग करेगा उसके लिए डांस करेगा इस सारी चीज़े बहुत ही कमिटमेंट लेती है और एक कमिटमेंट करने वाला जेमी को अब तक कोई भी मिला नहीं है इन दोनों के ब्रेक अप के बाद ये दोनों बहुत हर्ट हो चुके थे डिसाइड करते हैं कि अब कभी भी डेट नहीं करेंगे एक्च्वल में जेमी नियॉयॉक में रहती है और डिलन एले में इसके बाद तुरन नेक सिन में हम देखते है डिलन एले से नियॉयॉक में आ रहा था उसे एक अच्छे जॉब की ओफर आई थी और ये ओफर जेमी की वज़े से आई है एक्च्वल में जेमी की फ्रीलाइंसर HR कंसल्टेंस है जिन भी कंपनी को अच्छे इंप्लॉई शाहिए होती है इनका कॉन्टाइक को उने दे देती है इसी वज़े से जेमी ने डिलन को कॉन्टाइक किया था अब जॉब इंटर्वी देने के लिए डिलन नुई यॉक में पहुचा जैमी वहाँ उसका वेलकम करने के लिए जैमी को लगता है कि अब डिलन को जीक्यू मैगजिन में काम करने के लिए मिलेगा यह उसके लिए बहुत ही बड़ी ऑपोचुनिटी है पर डिलन को इसका सीरि मिल भी जाता है पर अभी भी उसे नुई यॉक में रहना है या नहीं इसे लेकर वो शूर नहीं था जैमी ने कहा कि मैं तुम्हें दिखा कर रहूंगे कि नुई यॉक कितना बेस्ट है वो फिर उसे ब्रुकलीन ब्रीज के पास एक बार में लेकर आए यहाँ पर डिलन एक सेलिब्रेटी से भी मिलता है पर उसे उतना अच्छा नहीं लगा इसके बाद उसे बहुत ही टॉल बिल्डिंग के उपर लेकर आए जैमी ने कहा कि मैं जब भी अपसेट होती हूँ तो हमेशा यही पर आती हूँ यह उसके लिए बहुत ही ब्यूटिफुल सा एक्सपिरिय वह अच्छा ही करूँगा यह मेरे फादर को हमेशा लगता था वो मुझे बाद प्राउड होते हैं इसके बाद जैमी डिलन को टाइम स्क्वेर में लेकर आए वहाँ पर सब लोग एक सिंक्रोनाइजेशन में डांस करने लगते हैं जैमी ने कहा इतनी बड़ी सीटी में ल में टॉमी डिलन के ओफिस में जॉब का कॉंट्रेक्ट साइन करवाने के लिए जैमी आई हुई थी एक वनियर कॉंट्रेक्ट है पर फिर भी डिलन छोड़कर जा सकता है पर जैमी कहती है कि ऐसा करना मत अगर तुम छोड़कर चलेगे तो मुझे कोई भी बोनस नहीं मिले डिलन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं था मैं सिर्फ एस फ्रेंड तुम्हें पूछ रहा था इसके बाद फिर ये दोनों लंच के लिए बाते करते करते हैं अपने प्रिवेस ब्रेकप के बार में बात करने लगते हैं उनके एक्स पार्टनर्स को उनके बार में क्या लगता इस सारी चीज़े एक दूसरे को उन्होंने बता दी ये हमेशा एक दूसरे के साथ बहुत ही ओनेस रहते हैं इस वज़े से इनकी फ्रेंड्शिप स्ट्रॉंग हो जाती है जैमी ने कहा कि कल रात मेरे घर पर पार्टी है जहां पर तुम और भी फ्रेंड बना सकते हो डिलन कहता है कि सारी मुवी एक ही टाइप की होती है इन मुवी में रिलेशन्शिप के लिए लोग कितना सब कुछ करते हैं किसे से प्यार करना इतना कॉम्लिकेटड होना नहीं चाहिए जैमी भी इस बात से एगरी करती है को कहती है कि आदमी की फीजिकल नीड्स होती है उसी मतलब है बिना किसी कमिट्मेंट के साथ डिलन उसके साथ फीजिकल रिलेशन्शिप रखना चाहता था जैमी कहती कि ऐसा कैसे क्या हम एक दूसरे से एट्रेक्टेड भी है इन दोनों ने एक दूसरे को नोडिस किया और रियलाइस करते हैं कि दोनों एट्रेक्टिव है और में आके दोनों ने इस इशो पर बात की उन्हें लग रहा था कि शायद जो भी हुआ इस वज़े से इनकी रिलेशन्शिप में ओकॉर्डनेस आ चुका है डिसाइड गरते हैं कि ऐसा फिर से कुछ भी नहीं करेंगे पर एक दूसरे से दूर रह नहीं पाया और फिर से इसके बाद नेक सिन में देखते हैं कि डिलन और टॉमी जब हैंग आउट कर रहे थे तब डिलन ने उसे जब जेमी के बारे में बताया तो टॉमी कहता है कि तुम्हारे रिलेशन्शिप कभी भी वर्क नहीं करेगी लटकियों का इन सब चीजों को देखने का नजरिया बह गयता है कि ठीक है यह अरेंज में तोडने के लिए रेडी था इसके बाद दुनों पार्क में आये और उसने कहा कि मैं उस लड़की को डेट कर सकता हो वही पर जाकर उसने डारेक्ली उससे बात कर ली बाद में उसे पता चला कि उस लड़की का हजबंड और कीड्स भी है जेमी उसके साथ डेट पर जाने वाली थी वो दोनों फर्स डेट पर गए एक दूसरे को बहुत ही अच्छे लगते है डॉक्टर का नाम था पारकर और पारकर को जेमी के साथ उसके घर पर चलना था पर जेमी उससे कहती है कि मेरा एक रूल है पार्च डेट तक मैं किसी को भी घर पर नहीं ले जाती है उसने उसे बताया कि मैंने इमेजिन किया है कि मेरे भी लाइफ में मुवी जैसा एक हिरो आये का मैरा एक प्रिंस चार्मिंग अब जब जेमी और पारकर डेट करने लग गए थे तो डिलन का अकेला मैसुस होता है उसे मिस करता है उसने दूसर कर मोगे का फायदा उठा कर उसे कुछ भी ना बताते हुए उसके अपार्मेंट से निकल रहा था जेमी न उसे पकड़ लिया तो बहाने बनाता है जेमी बहुत हर्ट हो के जेमी को बुरा लगा तो पारकर कहता है जो प्रिंस चार्मिंग तुम्हें अपनी लाइफ में चा ली थी जेमी को बेंटिंग बहुत अच्छी लगी जब वो घर पर आये तो उसकी मदर अचानक से फिर से चली गई थी हॉलिडे था तो जेमी और उसकी मदर एक साथ टाइम स्पेंट करने वाले थे जेमी को बहुत ही बुरा रगता है डिलन को जब बात पता चली तो कहता ह तुम मेरे साथ मेरे घर पर आ सकती हो वैसे भी तुम घर पर बहुत ज़ादा बोर हो जाओगी उसने डारेक्ट लेटिकिट बुक कर ले और उसे घर पर लेकर आता है डिलन के घर पर उसके फादर के साथ उसकी सिस्टर भी रहती है ये सब एक दूसरे से इंट्रोडियूस जोगती है यहां मैं पता चलता है कि डिलन के फादर को अलजाहेमर था इस वज़ेसे सारी चीज़े भूल जाते थे वो बहुत ही ज़ादा इंबर्सिंग चीज़े करते थे वह अब जो भी चीज़े करते हैं कभी-कभी अपनी पैंट पहनना भी भूल जाते यह सब तो दूनों वही पर हैंग आउट करने लग गया एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंट करना इन्हें बहुत ही अच्छा लगता है तो डिलन ने कहा तुम मेरे लाइफ में आई यह मुझे बहुत अच्छा लगा जैमी कहती कि तुम ही मेरे लिए बहुत ही स्पेशल हो यह बात क लगी उनको अल्डेटी डिवास हो चुका था तो इस बात से उसके फादर बहुत ही अपसेट हो गया डिलन को जिस बहुत ही इंबरसिंग लगी थी इसके बाद नेक्स डे जब डिलन जैमी को सीटी दिखाने के लिए लेकर गया तो होल्रूर साइन पर बैठ जाते है डिलन को ये भी बास सही लगी जिस साइन पर हो थे यहाँ बैठना अलावड नहीं था तो पुलिस उन्हें पकड भी लेते है बैचारा डिलन हाइट से डरता था तो इस वज़े से भाग भी नहीं पाया इनका वेकेंड ऐसे ही बहुत ही अच्छे से जा रहा था तब एक दिन एन अच्छेंशिप में नहीं रह सकती यह सारी बात जेमी ने सुन ली थी उसे बहुत ही अपसेट लगा रात में उसने फ्लाइट कर ली और वैसे गुस्से में वहाँ से चली जाती है डिलन में न्यूयॉक आया अपना काम कंटिनू करता है पर उसके जेमी से कुछ भी बात न नहीं करती है डिलन को पता था कि जेमी हमेशा एक टाइम पर खा जाती है बिल्डिंग के रूप टॉप पर तो उसे टाइम पर वो भी उसके पास बहुँच गया उसे बुछता है कि तुम मुझे अवाइड क्यों कर रही हो जेमी ने कहा कि मैं एमोशनली एनवलेबल हूँ हम दोनों कभी पर एक साथ नहीं रह सकते है डिलन कहता है कि वो सारी चीज़े सिर्फ में मेरे सिस्टर से खेरा था उसका कुछ भी जादा मिनिंग नहीं है जेमी कहती कि तुमने मुझे कभी भी सिरियसली लिया ही नहीं उसे एक्चुल में डिलन के लिए फिलिंग्स आ क्या था वोई डिलन जाकर उसके साथ मिटिंग कर आए तो जेमी कोई बात पता चलने के बात उसे कन्फरेंट करने के लिए उसके पास भोच गई उससे कहती है तुम्हारा कॉंट्राइट है तो इस तरीके से चोड़ कर नहीं जा सकते है, डिलन कहता है कि मैंने सिर्फ एक ही मिटिंग की थी, पर अगर सचुच में जॉब छोड़कर जा रहाऊंगा, तो मैं तुम्हारा बोनस का चेक में लिख कर जाऊंगा, फिर से इन दोनों का जगड़ा हो जाता है, हम देखते हैं कि आनी को ज़रा बहार जान तुम जो यह सब बात कहती हो, तुम प्रिंस चार्मी ही चाहिए, मूवी जैसा एक हिरो चाहिए, पर एक्चुल में तुम यह सब चीजे नहीं चाहती है, तुम एक स्ट्रॉंग पार्टनर चाहिए, जो तुम्हारे साथ पूरे वर्ल्ड पर कबजा कर सके हैं, मदर को भी लगता था कि डिलन उसके लिए परफेक्ट है, नेकसिन में डिलन के फादर उसके पास पहुच गए थे, एरपोर्ट पर लंच करते हैं, तो भी उसके फादर ने अपनी पैंड निकाल कर बाजो में रख दी, इस बात से पहले हो इंबारस्ट हो जाता, पर जेमी ने उससे जैसा कहा था कि अपने फादर से तुम्हें इंबारस नहीं होना चाहिए, तो डिलन ने वेसाई किया, उसने भी अपनी पैंड निकाल दी, उनने फादर के साथ लंच करता है, लोग क्या करेंगे इसका उसे फरक नहीं पड़ता, लंच करते हो उसके फादर अचानक से किसी लड़की का नाम लेने लग गए, डिलन कहता है कि वो लड़की कौन थी, फादर ने कहा कि मैं जब यंग था, तब वो मुझे मिली थी, वो मेरे लाइफ का प्यार थी, मैं कभी भी उसे भुला नहीं पाया, शायद उसी वचे से तुम्हारी मदर ने मुझे डिवास ले लि जेमी आज राद उसकी मदर के साथ कही जाने वाली थी, और उसकी मदर वहाँ पोश्चती नहीं, डिलन जेमी की मदर के साथ बात की थी, और वो वहाँ पर बहुच जाता है, अचानक से जेमी के आसपास के सारे लोग डांस करने लग गे, उसने डिलन को नोटिस किया, यह जिस तरीके से मुवीज अच्छी लगती है, वैसे ही किया था, वो गहता है कि मैंने तुम्हें बहुत ही मिस किया, मुझे मेरा फ्रेंड वापस चाहिए, यह तुमसे बहुत ही जादा प्यार करता हो, जेमी कहती कि मुझे सब लोगों के सामने किस करो, और डिलन ने भी यह किया, इसे के साथ इनकी एक स्ट्रॉंग रिलेशन्शिप स्टार्ट हुई, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा, तो प्लीज इस लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा, मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहता हूँ, तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर और बेल नोटिवेशन आइकों दोने मत भूलेएगा, हम फिर से मिलेंगे और एक निम्यों के साथ, तब तक के लिए थैंक्यू, और आप अपने आपका खहल रखिया